हेलो दोस्तों, हमारे पास क्वेश्चन दे रखा है, एक साईकिल को 2850 में बेचने पर एक दुकानदार को 14 प्रतिशत का लाभ होता है। यदि यही लाभ 8 प्रतिशत रखा जाए तो साईकिल का विक्रय मूल्य कितना होगा? सबसे पहले देखो दोस्तों, समझने वाली बात है, कोई भी चीज़ सौ रुपये की है, उस पर चौदह परसेंट का लाभ होता है तो वह चीज़ कितने की हो जाएगी? एक सौ चौदह की हो जाएगी दोस्तों। इसने यही बात बोल लिया है कि किसी साईकिल को बेचने पर उसको चौदह परसेंट का लाभ होता है तो यानी कि ये वैल्यू किसके बराबर है? एक सौ चौदह के बराबर। तो हम लिख लेंगे एक सौ चौदह परसेंट के बराबर है। हाँ तो एक सौ चौदह परसेंट के बराबर है तो हम इसको क्या करेंगे? इक्वल में हम इसको हम क्या करेंगे? एक सौ चौदह के बराबर लिख लेंगे, यानी कि एक सौ चौदह परसेंट की वैल्यू है अट्ठाईस सौ पचास। तो यहाँ से हम एक की निकाल लेंगे, एक की कितनी आएगी? अट्ठाईस सौ पचास बटे में एक सौ चौदह। अब कह रहा लाभ यदि आठ प्रतिशत ही रखा जाए तो लाभ को हम आठ प्रतिशत रखेंगे तो इसको गुणा किससे करनी पड़ेगी? एक सौ आठ से करनी पड़ेगी दोस्तों। तो हम क्या करेंगे, एक सौ आठ की वैल्यू क्या आएगी हमारे पास? अट्ठाईस सौ पचास बटे में एक सौ चौदह गुणा में एक सौ आठ। तो इसको हम अब सोल्व करेंगे तो सोल्व क्या करेंगे, कैसे आएगा हमारे पास? सबसे पहले इसको दो से कट करेंगे, दो से कट करेंगे ये आएगा सत्तावन और ये आएगा हमारे पास चौवन। अब इसको हम किससे कट करेंगे? तीन से कट करेंगे, ये आएगा उन्नीस और ये आएगा हमारे पास अठारह। अब उन्नीस से इसको कट करेंगे तो हमारे पास कितना आएगा? डेढ़ सौ आएगा दोस्तों, यानी कि एक सौ पचास। अब हमारे पास क्या बचा? एक सौ पचास गुणा में अठारह। तो एक सौ पचास गुणा में हम अठारह करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा? सत्ताईस सौ निकल के आएगा दोस्तों। अगर वह आठ परसेंट का लाभ रखे तो साईकिल का मूल्य कितना होगा? विक्रय मूल्य सत्ताईस सौ रुपये होगा दोस्तों। यही क्या हमारा answer, option number B is right. इसी तरह की शॉर्ट ट्रिक वीडियो देखने के लिए चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलिए, ताकि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको जल्द से जल्द प्राप्त हो सके।